नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की पीछे 150 टेबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है। पीछे 150 टेबलेट का उपयोग दर्द और दुखार को कम करने के लिए किया जाता है। पीछे 150 टेबलेट को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन पीछे 150 टेबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको पीछे 150 टेबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना पीछे 150 टेबलेट को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की पीछे 150 टेबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। लेकिन ज्यादा खुराक में पीछे 150 टेबलेट को लेने से लिवर डैमेज हो सकता है। इसलिए आपको पीछे 150 टेबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई दैई खुराक में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की पीछे 150 टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में P650 टेबलेट को लेना रेकमेंदेड नहीं होता है। अगर किसी व्यक्ति को किड्नी या लिवर की कोई बीमारी है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में P650 टेबलेट की खुराग घटानी पर सकती है, लगातार दस दिन से अधिक P650 टेबलेट को लेना रेकमेंदेड नहीं है। इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना पी 650 टैबलेट को लगातार 10 दिन से अधिक नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को पी 650 टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रीडेंट जैसे पैरासितामोल आदी से एलर्जी हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को पी 650 टैबलेट का सेवन नह करना चाहिए। और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी पताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं पी 650 टैबलेट को ले सकती हैं या नहीं। वैसे पी 650 टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और गर् को पीछे 180 टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनिंट महिलाओ और स्तनपान करा रही महिलाओ को ती 650 टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद, अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका पीछे 150 टेबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.